आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नए किया तो सब्सक्राइब कर दीची इसके बाद नोटिफिकेशन बेल क्लिक कर दीची आपको हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा दोस्तों वेलकूम टो मैं चैनल अभी मैं आप लोगों को यह जो ब्लावस का सिलाई दिखाता हूं ब्लावस का सिलाई के सबसे पहले में आपको यह क्रॉस्पीस किस तरह में बहुत सारी लोगों को डावट है अभी भी किसी को पता नहीं बराबर किस तरह जोइन करते करके इसमें देखो इसी तरह जो दोनों पीस एक दूसरे के उपर 90 डिग्री एंगल में रखके सीधा क्रोस सिलाई कर देता है देखो मैं किस तरह सिलाई करता है वो कॉर्णर तो यह कॉर्णर कॉर्णर तो कॉर्णर इसका सिलाई कर देता है ठीक है एक कोने से दूसरे कोने तक सिलाई करेगा तो हमारा वो पीस जुट जाता है उदर उसके बाद जो एक्स्ट्रा है उदर सिलाई वाल सिलाई उसको काट के निकाल देने का कि इसके बाद कॉल के रिखेगा तो आपको यह एकदम स्ट्राइट लेन इसी तरह मिलेगा आप लोग कभी भी इसी तरह इसको जॉइन कर देना अभी दूसरा काम हमारा यह ब्लाउस का टक बनाना है उसमें देखो हमारा मैं आपको पहले बीव बताया था यह जो बड़ा टक आता है जो नीचे वाला में टक वो सबसे पहले आप हम सिलाई कर देता है सब में मार्किंग किया हुआ है वो मार्किंग के सबसे सिलाई कर देता है जो बड़ा टक जो आता है उसको मेशरमेंट रखता है बाग की सब आदा इंच का चेवडाई में हम सीधा सिलाई कर देता ह ए लेकिन जो बड़ा ठक घो आता है उसको हम बराबर मेसर्मेंट करके उसका सिलाह कर देता है इस तरह रखेसी लाई कर देखो द मोड के कॉट्रींच कर रखते है तब वह आदा एजमें फिनिश हो जाता है इसी तरह ही करता है तीनों, ब्लाव्स का सिलाय में आपको पहले भी बताए दाए ब्लाव्स का सिलाय बहुत EC ہो जाता है, लेकिन फारक ठोड़ा प्रॉबमम इस में कटिंग में कर दियते ब्लाव्स, और ब्लाव्स का पूरा अज्जिस्मेंट हम जो भी करता है हम सिलाय के ट हो गया, तो फिर सिलाई में हमने बहुत कुछ जिसमरें Community कर सकते हैं, लेकिन cutting में यह देखने का यह थे को अभी इसका सिलाई हो गया, इसी तरह हम दूसरा सिलाई करना है, इसका अभी दोनों का सिलाई किया मैंने, दोनों कशनँ के के बाद में इसी तरह रखके देखने का इसका दोनों का size सब बराबर ही कि नहीं है, करके कि सब का चवड़ाई एक ही सबसे आना चाहिए, उसके बाद में देखे निचे वाला जो belt एलग अलग कर देता है यह सब हमने पहले डबल फर्लिंग में कट कंटिंग किया था इसलिए भी यह सब अलग कर द ऐता है हमने पहले क्ष्ट की अलग करने से यह पाई आए छेली समझ में मदद हो जाता है यह सबसी नीचे में वो जो मोटा कपड़ा हुआ है तो नीचे रखाँ यह को इतना मजबूत हो जाता यह थोड़ा कीचे गात्र भी तोड़ा स्ट्राउंग रुटत है इसलिए हम इसी तरह कर देता है नीचे जो मोटा कपड़ा रखे उसके उपर डबल लेयर हमने ये कपड़ा रखे सीधा सिलाई कर देते हैं कौटरेंची चेवड़े में जो एक पायर के चेवड़ाई रखे हमने इसको सीधा सिलाई करके जोड़ देता है मोटा कपड़ा नीचे और दो कपड़ा उपर रखाओ होता है उसके बाद में इसको इदर से पीछे के तरफ मोड देते हैं इसी तरह मोड के मोड के इसका के नरे से एक और बार सिलाई कर देने का तभी उसका फिनिशिंग जोड़ा अच्छा मिल जाएगा और यह स्ट्रॉंग भी हो जाएगा आएगा इस तरह इसका दूसरा प्रेस भी जोड़ देना है हमने जोड़के उसको अच्छी तरह फोल्ड करतेने का इसके बाद आयंड करेगा तो भी बहुत अच्छा रहेगा मैं पहले भी आपको बताया था कभी भी इतना स्ट्रॉंग हो जाता है यह ब्लावस जो नीचे वाल जो बेल्ट होता है बैल्ट कभी भी तोड़ा मोटा और स्ट्रॉंग होना चाहिए तो यह हमारा ब्लॉस एकदम शैप में रहेगा नहीं तो ब्लॉस का उतना शैप नहीं आएगा कभी भी ये ध्यान में रखना उसका जो भी बेल्ट बनाता है हमने नीच वाला उसका तोड़ा मोटा कपड़ा रखना चाहिए अंदर जाई तो ये तीन-चार लेयर आपको रखरना पड़ेगा तोड़ा मोटा होने के लिए सबसे अचाहिसा मोटा कपड़ा एक ये फिनिशिंग में आ जाता है इसी तरह इसका दूसरे पीस भी हम सिलाई कर देता है अगर साइड में कुछ एक्सस वागेरा है तो उसको काटके अलग करके एकदम क्लियर कर देने का ये देखा ना आपने इतना मजबूत हो जाता है ये अभी हमने दोनों सिलाई किया ये देखो अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसका जॉइन करने से पहले हमें ये बेल्ट और ये जो उपर वाला हिसा दोनों रखके एक बार नापके देखने पड़े का इसका लंबाई कितना आ जाता है क्योंकि हमारा पूरा ब्लाउस का लंबाई आ जाता है सावा बारा ओर हमने और हमने 60 Corinthians का रखता हुआ है ये घ्यादा से जादा चे तक गहना चाहिए ठहीं इसको हम क्या करते हैं ये इसका बेल्ठ में कुछ अजिसमेंन नहीं कर सकता है च्योंकि है में बेल्ट वोई साइस में मिलना चाहिए इसलिए ये उपर वारा हिस्सा जो होता है उसको हम तोड़ा काड़ के देता है मैं दिखाता है आपको वो किस तरह करते करके आप देख लेजिए ये बहुत दिरूरी चीज़ है आपको नई तो आपका फ्रेंड वाला हिस्सा कि देखो इसी तरह रखके हम इसको इदर से तोड़ा काट के देदेता है कि टिके इतना हम काट के आलग कर देता है तब यह मैं उसका शेप बराबर मिल जाएगा भी इदर हम कॉट रिंज का से मेलावन्स रखके इसको जोड़ देता है बेल्ट और यह फ्रेंड वाला इसस से जोड़ देता है ठीके यह भी देखो उसका शेप बिवराबर आ गया कि इसका साइट बराबर देखने की बात में हम सीधा रेके इससे लाई कर देने का यह भी मैंने आपको बताया था कोट रिंच चोड़ा है रखके आपने सिलाई कर देने का अगर आपको कुछ अजस्ट करने को लगता है तो आपको उसमें दुबारा अजस्ट कर सकता है दुबारा एक और सिलाई आएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आता है अभी देखो बेल्ट हमने अटच कर दिया बेल्ट अटच करने के बाद में भी इसको देख लेने का इसका शेप और साइस एक दम सब्सक्राइब कर दिया अभी देखो दोनम साइड में हमने बेल्ट लगा दिया अभी इसके बाद में भी देखो इसी तरह रखके देखने का शेप से बराबर आते हैं यह करके ठीक है उसके बाद में आभी देखा हमने यह फ्रेंट साइड का दोनों पट्टी लगाना है हुक वाला पट्टी भी और दूसरा साइड वाला पट्टी भी लगाना है यह मैं आपको बताया था डाइंच चोड़ाई में हमने इसका पट्ट काट करका था जिए राइट सैड वाला पीस से राइट साड वाला पीस को इसी तरह रखे हमने वोपर से यह लोड देता है वोफर वाली से चैय SARAH part वाला साट यह बाहरवाला साइड में इसी तरह रखे हमने एक पज़ाइच में इसका सिलाई कर देता है, जो कटिंग का टाइम पे आपने देखा होगा quarter inch का हमने उदर चौड़ाता एकस्ट्रा चौड़ाता हो चौड़ाई के सबसे रखे हमने सीधा सिलाई कर देने का, इसका जो लेंबाई है उससे एक इंच ज्यादा काटने का है फिर देखो इदर इसी तरह हमने मोड के रख देता है सबसे पहले तब ही वो सिलाई में वो अंदर चले जाता है ठीक है अभी इसको इसी तरह कॉल देने का हमने कॉल के इसको पीछे तरफ एक बार मोड देने का देखा इसी तरह एक बार मोड देने का मोड के एक और सिलाई इदर से करते हम इसको एक और फोल्डिंग हम कर देता है लेकिन सबसे पहले इसी तरह एक फोल्ड कर देता है कि कि इसी तरह एक दम लेवल में रखके किनारे से सिलाई कर देता है कि अब इसको हम दोबारा इदर से हमने सिलाई किया भी उदर रखके इसको मोड देता है दोबारा लेका इसी तरह हमने मोड देता है डबल फॉल्ड कर देता है इतर क्योंकि मैंने बताए इस सेड में हमने हुक लगाना इसका कि यह को इसी तरह रखके हम सीदा अभी इसका किनारे से सिलाई कर रहा है अगर आपको बाहर की तरफ इसका सिलाई नहीं दिखना चाहिए तो आपको अंदर के ये साइड में हाथ से हम कर सकता है लेकिन इसका ये साइड में अगर आप सिलाई करेगा तो भी आपको कोई प्राब्ल नहीं यह क्योंकि क्योंकि यह साड़ी की नीचे वाली सेर में चल जाता है ठीक है यह अभी लग गया अभी हमारा राइट सेड वाला पट्टी लगा हुआ है ठीक है अभी हम इसका लेफ्ट वाला साइड में भी पट्टी लगाता है लेफ्ट वाला साइड में देखो हम अंदर की तरफ यह पट्टी रखा है सिलाई करने के लिए अंदर की तरफ रख देता है जो राइट साड़ वाला हम बाहर वाले साइड में रखा था लेकिन यह अंदर वाले साइड में रख देता है इदर भी उसी सबसे वही सबसे हम कर देता है लेकिन उधर जो डबल फोल्ड किया इदर वो डबल फोल्ड नहीं होगा सिंगल फोल्ड आएगा इदर भी हम नीचे आने से पहले इसको मोड देता है पीछे के तरफ इसी तरह मोड के रख देने का फिर हम ने उसमें जो जैसे कोला उसी तरह इसको कोल देता है लेकिन इसमें देखो यह फरक कर देते देखो इदर में कौट रिंच का चवडाई में इसको किनारा मोड दिया पहले फिर इसी तरह मोड देता है ठीक है यह हमारा बाहर वाले साइड है इसलिए एकदम साफ सफाई में होना चाहिए अच्छा फिनिशिंग में आप मोड दो उदर कौट रिंच का इसाब से फिर वही किनारे से हम सिलाई कर देते हैं ठीक है इधर इसके बाद में दुबारा एक और सिलाई एक पायर का चोड़ाई रखके एक और बार सिलाई कर देने का इसमें हुक और लूप हम दागे से लूप बनाता है जो नौर्मल बनता है यह देखो इसी तरह यह रखके देखने का इसका शाइप और साइज सब मैचिंग आते के नहीं है अगर के ठीक है इसका सब मैचिंग आ जाता है नहीं तो आपको उपर वाले साइड से कुछ अट्जस करने तो कर सकता है लेकिन इसमें कोई करने का जरूत नहीं कि मैंने आपको बताया था हम ब्लाउस का कटिंग एकदम प्राफिक्ट काटेगा तो आपका सिल्लाई में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा कहीं कम ज्यादा कुछ भी नहीं आएगा ठीक है यह बैक वाले पीस है अभी देखो बैक वाले पीस में हम किस तरह इसका पट्टी इसका सिल्लाई कर देता है इसको इस तरह सिल्लाई कर देता है यहिसलिए हमसी लाई कर दैता है मैं आपको बताया था पहले भी ब्लाउस में कभी भी जो नीचे वाला पट्टी बहुत मजबूत होना चाहिए आगे वाला सेड भी पीछे वाला सेड भी तबी ब्लाउस बराबर शेप में उदर रह जाता है नए तो उपर नीचे कभी हो जाता है ये तिके उसके बाद में इसी तरह मोड के हम इसका किनारे से भी एक सिलाई कर देता है इसका भी नीचे वाला सेड में आपको दिखाए था अंदर से ये लास्ट में हम कर देना है ठीक है इसी तरह हमने इसको सिलाई करके लगा दिया अब इसके बाद में देखो ये जो एक्स्टा जो है इसमें कौटर इंच उसको इसी तरह हम फोल्ड करके उसको भी सिलाई कर देता है और लास्ट में इसको हमने हम कर देता है ठीक है ये अभी हमारा सिलाई हो गया अभी हमें इसके पीछे अभी हम कर देना है बाकी काम तो हमारा हो गया फोल्डिंग भी हो गया अभी देखो इतना मजबूत होना जाहिए ब्लाउस के पीछे वाला पट्टी भी इसी तरह एकदम स्ट्रॉंग होना चाहिए तब ही मैं बताया था आपको ब्लाउस उदर का उदर ही रह जाता है जो एक्सस है उसको सब काटके अलग कर देने का अब अब यसको मैंने आपको बताया था इसके पीछे वाला पट्टी हम हम कर देता है दाश में लेकिन वो छिल्क के लिए हम पहले इधर इसी तरह एक बार लॉक करके उसको सिल्लाई कर देता है दोन Apparently साइड में इसका जो खिनारा एक बर ऐसी तरह से लाए करते हैं तबी वह उदर एकदम फिनिशिंग हमारा परफेक्ट आ जाएगा अभी हम इसका शॉल्डर जोइन कर देता है सबसे पहले शॉल्डर जोइन करने के बाद ही हम इसके में नक वाला पट्टी लगाता है जब पाइपिंग पट्टी आता है नक में जो सिंबल ब्लावस होता है उसका आगे और पीछे दोनों सेड में पट्टी एक ही टाइम लगा देता है सीधा सिंगल पट्टी जटका मारा दोनों सॉल्डर अभी देता है जुड़ गया हुआ है अभी इसमें अभी हमारा स्लीव लगाने काम रहे गया हुआ है और हमारा नक वाला पट्टी लगाने वाला काम रहे गया उसके बाद हम इसका साइड जोड़ देता है आथ देखो अभी front Armhole लोनके उसका कट के हैं अभर सैडोम सैजבר का स Lynn भरॉण हृँ तो देखो आभी हम इसका नक में wiping लगाने की दिखता हूं। वह by by इंक कि सरह लगाते लगा कर나bound देख करूद जो हमने सुट्रोंBut Pぇ जोड़ के रखका शबकिए सबसे पहले मैंने आपको दिखाये था उसको सबसे पहले इसी तरह मोड देता है सिधा आदा में रखके हम मोड देता है कि यह भी मैंने आपको बताया था इसका किनारा भी हमने लास्ट में हम कर देता है अंदर की तरफ प्रॉस में ज्यादा करके इसी तरह हम कर देता है सिलाई नहीं करता अगर पाइपिंग वागे मेर्ट लगते तो हम उसमें सिले कर देते नहीं तो इसी तरह इसको रखे अटाज कर देते हैं देखो सबसे पहले इसी तरह मोड के इतना चड़ा के रख देने का बाहर की तरह उसको देखो इसी तरह हम मोड देता है जैसे हमने पट्टी लगा हुआ था पट्टी लगाने के टेम पे किया था वही सेम मेटेड इदर भी कर रहा है इसके बाद देखो इधर एक पायर कच्वडाई में हमने सीधा इसका शिलाई कर देता है इसी तरह इसका फूल राउंड हमने शिलाई कर देता है अभी इसको एक बार पूरा करने के बाद में इसका किनारे से हम दोबारा एक और बार सिलाई कर देता है अभी इसका बार सिलाई कर देता है कि अभी भी गेला से लाई करते हैं थोड़ा आराम से का सिलाई कर लेना अब जो एंड आएगा जैसे हमने शुरू किया था उसी तरह तोड़ा जाधा काटके इसको पीछे के तरफ मोड के रख देने का कि कि इसी तरह अच्छी तरह मोड करें लोकर के उधर फिनिश कर देने का मैं दोबारा एक बार दूसरे तरफ कोलता है कोलने के बाद में उसके किनारे से एक और वर सिलाई मात रहते हैं हम जमी उसके होजे से ये कभी गिला नहीं कुलेगा जब इसे तरह इसके किनारे से दुबारा एक बर सिलाई कर देते हैं इसको पूरा फोल्ट राउंड गुमा देने का अपलोब अपलोब कि उसमें एक बात ज़रूर द्यान में रखना है उसमें ज्यादा खीशना है नहीं चाहिए जो उसका कपड़े का जो नॉर्मल स्ट्रेच रहता है उसी इसाप से रखके उसको सिलाई कर देने का नहीं तो आप लोको उदर रंगल सा जाएगा कि अभी हमारा गैला सिलाई हो ग जाएँ उसको इसी तरह मोड देता है मोड के हम एक बर सिलाई कर देते इसका मैं आपको बताया था इसका भी हमने हम करता है सिलाई नहीं करता है कि दोनों इतना ही हमने सिलाई करते तेसमें अभी इसमें स्लीव अटाच कर देते हैं सिधा स्लीव में इसका मेल पॉइंट मार्किंग किया हुए हमने इसको रेक्के स्लीव अटाच कर देते हैं लाट अब लोट अब लोट अब पर आख अब आख वर आख व्यक्त वह आख अब कि स्लीव आप लोग कभी इसी तरह बीच में रखें बीच में से चलाएश रुकरेंगा तो लोग अच्छर रहेगा कि इसलिए कभी भी डबल से लाइगा देने का करना चाहिए कि ब्लाउस में सब जगा डबल से लाइगा तो उतना अचाहिए क्योंकि ब्लाउस में आपको बताया बोड़ी फिटिंग रहता है तो कपडा किछने के चैंसरस ज्यादा है अभी अबने इसका गेला हम किया हुआ है, ऑंदर से अबी देखो, इसको आभी मेशरमिं के इसाब से नाप लेने का एक बार नाप के हम इसी इसाब से 습 क्रुख हुआ है आपको इदर खट दिखाई देगा वह कटके इसाब से रहके हम इसमें सिदा सिल्फथा करते हैं आपको पता है मैंने देmonश का इधर सीमैलवर्स चोड़ा है उससी समसे और ओपर और मार्किंग कर लेना है वो मार्किंग करके उसमें सिल्फाइँ कर देना है कि वह सिलाई करेगा तो हमारा लाउस का चिलाई अब इदर खदम हो जाता है इसमें मैं आपको बताया एक आपको लास्ट में इसमें एक इंच का सीमेलर्स जरूर मिलेगा कि उसी सबसे हमने पहले से ही खाटा हुआ है अब देको दोनम पीस हम जोड़ देता है फ्रेंड और बैक कि स्लीव का मेशरमेंट ले लेता है उसका मार्किंग करके उसी सबसे हमने कर देता यह साड़े पांच इंच का है यह स्लीव में हम एक इंच रखा है इसका भी देखो इसी तरह नापके हमने देखने का दोनों साइड में फरक रहता है एक साइड में हमने पट्टी बाहर की तरफ रखा है वो जरूर आप लोग द्यान से देख के करना नहीं तो आपका एक सेड बड़ा रहेगा एक सेड छोटा रहेगा ऐसे नहीं आना चाहिए पर तो अधर कोई मार्किन नहीं रहेगा तो उधर इस से मार्किन कर लेने का हमने देड़िज़ का इदर हमने सीम अलवन से चोड़ा था यह आपको एक रफरेंस के लिए मैं लाइन बना रहा हूं इदर कि इसी लाइन में से हम सिलाई कर देता है बलाउस का सिलाई में इसी तरह हो जाता है कि क्योंकि हमने जब टक सब डाला तो उसका श्रीप में तोड़ा फार्य करेगा इसलिए वो श्रीप करने के लिए हमने कि इसी तरह कर देता है देको जो एकसर से उसको काटके हम निकाल देता है कि कि अभी आपको देखेगा तो पता लेगेगा इसमें एक इंच का आपको आराम से सी मेलोंस मिल गया हुए दोनों साइड में कि अब लोग कितना भी पहले जो भी मार्किंग किया होगा कटिंग करने के टाइम पर फिर भी आप लोग सिलाई में यह जोडने के टाइम पर जरूर इसका नाप के सिलाई करना ब्लाउस में नई तो प्रॉब्लम आ जाता है कभी लूस हो जाता है कभी टाइट हो जाता है वो टीक करने के लिए एकी रस्ता है ब्लाउस का सिलाई में हमने उसका साइड सब अड़्जस्ट कर देता है इसी तरह नीचे से सिलाई करके लेके आने का अधर भी डबल सिलाई ज़रूर कर लेना इसी तरह इसका दूसरा साइड भी जॉइन कर देने का अभी समझो हमारा बलब्स का सिलाई कादम हो गया अभी इसमें बाकी काम रह गया इसका हैम करने का और खुक और लूप लगाने का इसकी बाद मैं यह जो सीमिलर्स चोड़के जितना अभी ज्यादा है उसको एकदम क्लियर कर देने का एक इंच का इसाब से हम सीधा काट के फिनिश कर देने के इसको इसी तरह काटने का नहीं तो ब्लाउस का सिलाई में उदर अच्छा नहीं दिकाई देगा इसी तरह आप लोग सिलाई करने के बाद में उसको दोनों साइड में लेवल में काट देने का एक इंच से ज्यादा इसमें सीम अलॉर्स रखने का कोई ज़रूत नहीं है है ठीक है अभी इस अभ जगा हमें हम कर देना स्लीव भी इसलीव भी करना रह गया अभी पीच्छे वाला पट्टी भी फैम करना रह गया अभी देखिए high अभी अमारा लाउस का सिलाई कदम हो गया आप लोग भी इसी तरह ब्लाव का सिलाई करके जरूर ट्राइ करना इसका कट्टिंग वागे रहा अभी मैं दूसरे वीडियो इसमें डाल देता है उसमें साइस में किस किस तरह फरक कर देता है और कौन साइस में बनाता है वो सब साइस का मैं अलग अलग वीडि आप लोग को वीडियो पसंद आए तो मेरा वीडियो ज़रूर लाइक करके शायर कर दीजिए और जो लोग अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी कर दीजिए तैंक यू फॉर वॉचिंग इसी तरह सब जगह नापके देखने का एक बार सिलाई होने की बात है